हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल textalk में आपका स्वागत है। आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि किस प्रकार से texcelle में ही वीव इंसर्ट कर सकते हैं। अगर आप Autotex में काम कर रहे हैं और आप पुराने तरीके से काम कर रहे हो और उसी तरीके से आपको स्पीड में काम करना है, पर आपको पता नहीं है कि texcelle में कैसे वीव इंसर्ट करें, तो ये वीडियो आपके लिए आज फ़ायदेमंद होगा। और जो texcelle पहले से यूज़ कर रहे हैं लेकिन उनको भी इसी तरह से व्यू डायरेक्ट इंसर्ट करना है texcelle के अंदर, तो वो कैसे कर सकते हैं मैं ये वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सभी लोग ये वीडियो ध्यान से देखेगा क्योंकि ये वीडियो कुछ हटके है और आपके लिए फ़ायदेमंद है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं यह बताना चाहता हूँ कि अगर मेरी चैनल से आपको कोई इम्पोर्टेंट चीज़ पता चलती है तो कमेंट में जाके बताइए कि आपने मेरी चैनल से क्या सीखा है और आपको अभी आगे क्या सीखना है। और वीडियो अच्छे लगते हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को शेयर करिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपना वीडियो। तो देखिए मेरे पास अभी कुछ इस प्रकार से एक साड़ी का कोई पोर्शन है, वो मैंने ऑलरेडी ले लिया है। तो देखिए अभी मेरे पास यहाँ पे एक डिज़ाइनिंग ऑलरेडी मेरे पास बनाई हुई है। तो अभी देखिए इसका बैकग्राउंड वाइट है, मैं उसको भी ब्लैक कर देता हूँ पहले ताकि आपको इजीली दिख सके। कुछ इस प्रकार से अभी मेरे पास डिज़ाइनिंग है। देखिए तो अभी इसके अंदर मुझे अभी व्यू इंसर्ट करना है। तो देखिए अभी मैंने वाइट का वाइट ही रहने दिया है तो कि अच्छा दिखेगा। अभी मुझे डायरेक्ट texcelle में भी व्यू इंसर्ट करना है तो मैं कैसे करूँगा। तो सबसे पहले मैं अभी एक पोर्शन उठा रहा हूँ। तो देखिए अभी मैं येलो कलर के अंदर, जो कि येलो कलर है मेरा आठ नंबर का कलर है, इसके ऊपर कर्सर रख के फिर स्पेस दबाइए तो आपको ये नंबर क्लिक यहाँ पे हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे एट नंबर का कलर है, यहाँ पे भी नीचे भी दिखाएगा। देखिए यहाँ पे इस पोर्शन में भी दिखाएगा। देखिए ये आठ कलर का नंबर है, तो ये ज़्यादा पोर्शन है, मुझे इसके अंदर साटिन का व्यू डालना है। तो देखिए मैं अभी यहाँ से क्या करूँगा, कंट्रोल जी करके यहाँ से पहले मैं इसका एक बॉक्स उठा लेता हूँ। मुझे आठ बाय आठ का साटिन डालना है। तो देखिए मैं भी आठ बाय आठ का बॉक्स एक उठा ले रहा हूँ। फिर ये बॉक्स को मैं दूसरे टैब में लेके जा रहा हूँ। फिर यहाँ पे मुझे क्या करना है, आपको सबसे पहले एक कॉमन कलर चूज करना है। देखिए जो कलर इसमें नहीं होना चाहिए, यानी कि सभी में एक ही कलर चूज करेंगे लेकिन वो कलर पहले इसमें नहीं होना चाहिए। तो देखिए मेरे पास यहाँ पे कौन से कलर है वो आपको देखना है। तो एडिट में जाइए, आप यहाँ से फाइंड एंड रिप्लेस में जाके आप यहाँ से देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे जीरो नंबर का ब्लैक कलर है जो कि यहाँ पे पैलेट में दिखा रहा है, वो भी मेरे इसके अंदर यूज नहीं हो रहा है। तो मैं अभी जीरो नंबर का कलर इसके अंदर यूज करने वाला। तो देखिए अभी मैं यहाँ पे आठ का साटिन बना के डालने वाला हूँ, कुछ इस प्रकार से आप साटिन बना के डाल सकते हो।
तो ये हो गया मेरा एट का साटिन। तो देखिए अभी इसको आपको क्या करना है, कंट्रोल ए, फिर इसको उठा लेना है, फिर इसको रख देना है यहाँ पे साइड की टैब में, ठीक है। फिर अभी आपको क्या करना है, वापस इस टैब में आ जाइए, आपको यहाँ पे जो बकेट का ऑप्शन है उसके अंदर जाना है। देखिए ये Autotex वाले ऑलरेडी अभी कर ही रहे हैं, इसी टाइप से वीविंग कर रहे हैं, लेकिन अभी texcelle के अंदर फास्ट एडिटिंग भी हो जाता है और अभी आपको पुराने तरीके से ही एडिटिंग के साथ वीविंग करना है तो ये तरीका बेहतर है। और जो लोग texcelle पहले से यूज़ कर रहे हैं उसको ये करना है तो उसके लिए भी बढ़िया है। तो देखिए यहाँ पे आपको जाना है फिल में, फिल में करना है पैटर्न, फिर आपको कर देना है यहाँ पे पैटर्न के बाद यहाँ पे कर देना है ऑल। देखिए अगर सिंगल करोगे तो भी यहाँ पे हो पाएगा, देखिए कुछ इस प्रकार से, लेकिन वो एक ही कलर में एक ही मोटिफ के अंदर होगा। मुझे सारे मोटिफ में एक ही जैसा वीविंग चाहिए तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ ऑल। ऑल करने के बाद यहाँ पे क्लिक करिए तो देखिए सारे मोटिफ में आपका साटिन इंसर्ट हो चुका है। तो देखिए अभी हम दूसरा व्यू यूज करने वाले हैं, ये वाला जो कलर है अपना टू नंबर का कलर यहाँ पे दिखा रहा है। देखिए यहाँ पे दो नंबर का कलर है, तो अभी यहाँ से मुझे लेना है इसके अंदर एट का ट्विल यूज करना है। तो देखिए मैं यहाँ पे एट बाई एट का बॉक्स ले लूँगा। देखिए अभी यहाँ पे एट बाई सिक्स का बॉक्स हुआ है, लेकिन मैं यहाँ से दो पॉइंट इंसर्ट करके एट का बॉक्स में ले सकता हूँ। देखिए फिर ये आपको यहाँ से पहले चेंज कर लेना होगा कलर, हाँ हो गया। अभी देखिए वापस आपको यहाँ पे भी सेम जीरो नंबर का कलर ही सिलेक्ट करना है और आपको यहाँ पे इस तरह से कुछ ट्विल इंसर्ट कर देना है। फिर आपको कंट्रोल ए करना है, फिर इसको सिलेक्ट करने के बाद वापस यहाँ पे रखना है, फिर आपको आना है कलर के बकेट वाले पोर्शन में, फिर आपको पैटर्न सेव करना है, फिर आपको ऑल कर देना है और फिर आपको यहाँ पे टच करना है। तो देखिए यहाँ पे पैटर्न मेरा फिल हो चुका है अभी ये वाला ट्विल वाला, ठीक है। फिर अभी देखिए यहाँ पे भी मैं क्या करने वाला हूँ, ये वाले में मुझे इंसर्ट करना है डायमंड का व्यू। तो देखिए डायमंड में एट बाई एट का लेने वाला हूँ, तो इसके लिए मुझे अभी यहाँ से ही इसी कलर वाला आपको उठाना है एट बाई एट का बॉक्स। तो देखिए कुछ इस तरह से एट बाई एट का बॉक्स उठा ले। देखिए अभी मैं दूसरा दिखाने वाला हूँ, आप डायरेक्ट इसमें भी कर सकते हैं। तो देखिए कुछ इस प्रकार से एट बाई एट का डायमंड यहाँ पे भी बना सकते हो कुछ इस प्रकार से। तो देखिए ये आपका सिलेक्ट हो चुका है, ये पोर्शन आपका सिलेक्ट हुआ है ये सिलेक्शन के अंदर। तो आप डायरेक्ट मैजिक का टूल यूज कीजिए, यहाँ पे ये आप उठा लीजिए और इसको इसके अंदर रख दीजिए। तो देखिए दूसरा पैलेट में आपको जाना भी नहीं पड़ेगा, इसी ही पैलेट में आपका यहाँ पे डायमंड का व्यू हो गया, इसी कलर में हो गया और यहाँ पे इंसर्ट भी कर दिया आपने। तो अभी आपको क्या करना पड़ेगा, डायरेक्ट कलर बकेट का एफ क्लिक करिए, फिर आप टच कर दीजिए। तो देखिए ये पूरा डायमंड का व्यू आ चुका है इसमें। अभी मुझे चाहिए इसके अंदर जिगजैग यूज़ करना है इसके अंदर। देखिए कुछ ये वाला जो पोर्शन है पिंक वाला, इसके अंदर मुझे जिगजैग यूज़ करना है। तो अभी मैं यहीं से ये जिगजैग भी लेने वाला हूँ। देखिए कुछ इस प्रकार से छः बाय आठ के अंदर। तो देखिए यहीं से मैं भी जिगजैग भी यूज़ करने वाला हूँ। तो देखिए अभी जिगजैग मेरा छः बाय आठ के अंदर तो पूरा नहीं होगा, दस के अंदर शायद मेरा पूरा हो जाएगा। तो देखिए कुछ इस प्रकार से मैं भी यहाँ से जिगजैग भी लेने वाला हूँ। तो यहाँ पे पकड़ के रख दीजिए और फिर आप कंट्रोल जेड कर दीजिए वापस से, तो ये वाला व्यू यहाँ से निकल जाएगा। लेकिन आपका जो काम करना था वो इसी के अंदर हो चुका है। तो देखिए यहाँ पे इसी पैलेट में हो चुका है काम। फिर आप वापस से यहाँ पे कलर बकेट टच कर लीजिए और आपका ऑप्शन तो पहले से पैटर्न वाला है ही, तो अब यहाँ से आप देखिए कुछ इस प्रकार से जिगजैग भी यूज़ कर सकते हैं। फिर अभी मुझे यहाँ पे यूज़ करना है पाँच का साटिन लेना है, तो मैं अभी पाँच बाई पाँच का बॉक्स ले लेता हूँ और इसके अंदर मुझे साटिन यूज़ करना है। तो देखिए कुछ इस प्रकार से मैं साटिन भी यूज़ कर लेने वाला हूँ यहीं से। फिर आप कलर बकेट का वही वाला यूज़ कर लीजिए। फिर देखिए साटिन भी हो चुका है। अभी मुझे यहाँ पे यूज़ करना है ट्वील यूज़ करना है। देखिए यहाँ पे चार का ट्वील यूज़ करना है। तो देखिए मैं यहाँ से फोर बाई फोर का बॉक्स यहीं से ले लूँगा कुछ इस प्रकार से। फिर यहाँ से फोर का ट्वील भी बना लूँगा। फिर इसी को मैजिक करके फिर यह हाथ वाला ऑप्शन आएगा, हैंड वाला ऑप्शन लेके यहाँ पे मैं इंसर्ट कर दूंगा। फिर कलर बकेट का ऑप्शन चूज करके फिर यहाँ पे टच कर दूंगा। तो देखिए कुछ इस प्रकार से मेरा पूरा वीविंग इसी में हो चुका है। देखिए अभी ये वीविंग तो हो चुका है, सारे कलर आपने डिफरेंट किए थे क्योंकि आपको डिफरेंट वीविंग करना था। अगर आप एक ही वीविंग करना चाहते हो तो आप डायरेक्ट एक ही कलर रखो सभी मोटिफ के लिए, लेकिन मेरे यहाँ पे मोटिफ का वीविंग सभी में अलग अलग था, इसीलिए मैंने सभी के अलग अलग कलर चूज किए हैं। देखिए अगर आपको इससे ज़्यादा कलर का वीविंग करना है, यानी कि ज़्यादा वीविंग करना है, ये चलेगा मेरा सिंगल फीडर में ही, लेकिन ये जो मेरा व्हाइट वाला पोर्शन है वो मेरा ग्राउंड का यार्न रहेगा और बाकी जो पूरा कलर दिख रहा है वो मेरा जरी में चलने वाला है। लेकिन मैंने अलग अलग वीविंग के हिसाब से मैंने अलग अलग कलर चूज किया था। अभी मैं क्या करूंगा, देखिए अभी मेरा चलने तो एक ही वाला जरी ही चलने वाला है, तो मैं सारे में क्या करूंगा, यहाँ पे जाऊंगा, पैटर्न को निकाल के एक्टिव कलर करूंगा और यहाँ पे ऑल का ऑप्शन चूज कर लूंगा। फिर अभी मैं क्या करूंगा, कोई भी एक कलर चूज करके सारे में मैं उसको टच कर लूंगा तो सभी एक ही कलर का हो जाएगा। देखिए कुछ इसी प्रकार से। देखिए अभी मेरा यहाँ पे एक कलर छूट गया है जो कि वीविंग करना बाकी है। तो देखिए मैं इसके अंदर भी अभी ट्विल यूज़ करने वाला हूँ, चार का ट्विल ही मैं डालने वाला हूँ। तो इसके अंदर भी मैं चार का ट्विल यूज़ करके इसको भी ले लेने वाला हूँ इसी प्रकार से।
यहाँ पे ऑल, यहाँ पे पैटर्न, यहाँ पे क्लिक करिए। देखिए यहाँ पे चार कटव्हील आ चुका है। अभी हम जो कर रहे थे यहाँ पे जाके सिंग एक्टिव कलर में ऑल और सभी पैटर्न के अंदर मैंने व्यू कर दिया है, तो मैं एक ही कलर यानी कि मुझे जरी के अंदर ही सिर्फ वीविंग चाहिए, तो मैं यहाँ पे सारा कलर जरी का ही कर रहा हूँ। तो देखिए इस तरह से मेरा पूरा का पूरा वीविंग कंप्लीट हो चुका है, कुछ इसी प्रकार से। तो इसको बोलते हैं texcelle के अंदर वीविंग कैसे करना है, ये आपको पता चल गया होगा। अगर नहीं पता चला है तो वीडियो को थोड़ा रिवाइंड करके वापस देखिएगा। फिर भी पता ना चले तो कमेंट बॉक्स में आके कमेंट करिए कि पता नहीं चला है, कौन से पोर्शन में पता नहीं चला है वो भी बताइएगा। और अगर पता चल गया है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करिए कि थैंक यू, और मुझे पता चल गया है कि आपकी वीडियो मेरे लिए हेल्पफुल है। तो ये वाला वीडियो मुझे इंस्पायर करेगा दूसरे इसी टाइप के वीडियो बनाने के लिए। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इसी तरह से मुझे सपोर्ट करते रहिएगा। Thank you.